Dear children, good morning. अंग्रेजी की कक्षा में आज का लेसन है Lesson -3 Magic words. कुछ ऐसे शब्द हैं जो हमारे जीवन में बहुत काम करते हैं। आइए इन शब्दों को जानते हैं कि कौन से ये Magic words हैं, कौन से ये जादुई शब्द हैं। सॉरी, सॉरी क्षमा कीजिए। Thank you धन्यवाद। प्लीज कृपया। पार्डन क्षमा करें। Welcome स्वागत है। ये कुछ ऐसे शब्द हैं जो जिनका उपयोग अगर हम अपने जीवन में करें तो ये वास्तव में जादुई प्रभाव हमारे जीवन में दिखाते हैं। आइए हम इस कहानी के माध्यम से अंग्रेजी में इसको, इसके प्रयोग को देखते हैं। The bell rings for the morning assembly. The bell माने घंटी, रिंग्स माने बजती है, फॉर माने लिए, the morning माने सुबह के, असेंबली माने प्रार्थना सभा की। सुबह की प्रार्थना सभा के लिए घंटी बजी। आफ्टर the assembly, after माने बाद में, the assembly माने प्रार्थना सभा। प्रार्थना सभा के बाद मीठी इंटर्स the classroom. मीठी नाम है एक छात्रा का, इंटर्स माने प्रवेश करती है, क्लासरूम माने कक्षा में, कक्षा में प्रवेश करती है। आगे क्या होता है, कबीर, वहां एक छात्र बैठे हुए हैं, कबीर कहते हैं हेलो मीठी, वो अभिवादन करते हैं। हेलो माने वैसे होता है सुनो, मीठी नाम है, सुनो मीठी, वो उनका अभिवादन करते हैं, लेकिन ये अभिवादन के शब्द के रूप में अंग्रेजी में प्रयोग किया जाता है हेलो। मीठी भी उनका जवाब देती है हेलो कबीर। मीठी भी कहती है सुनो Kabir. How are you, how माने कैसे, आर माने हो, यू माने तुम, तुम कैसे हो। कबीर उत्तर देते हैं आई I am fine. मैंने कल बताया था पिछले वीडियो में, आई के ऊपर कामा लगा के एम लिखा रहा है तो उसको पढ़ेंगे I am fine, मैं अच्छा हूं। Thank you, thank you मतलब धन्यवाद। Yesterday I was absent, yesterday माने बीता हुआ कल, आई माने मैं, वाज माने था, एब्सेंट माने अनुपस्थित, कल मैं अनुपस्थित था। I could not do my homework, I माने मैं, कुड माने सका, नॉट माने नहीं, डू माने करना, माई माने मेरा, होमवर्क माने गृह का कार्य, मैं अपना गृह कार्य नहीं कर सका। Would you please give me your notebook. Would you, would गागी गे यहां आ गया, यू माने तुम, प्लीज माने कृपया, गिव माने दोगे, मी माने मुझे, योर माने तुम्हारा, नोटबुक माने copy. क्या तुम मुझे अपना कॉपी दोगी? प्लीज क्या तुम मुझे अपना कॉपी दोगी? मीठी बोलती है, ओह श्योर, अरे क्यों नहीं, श्योर मतलब निश्चित ही। प्लीज टेक इट, कृपया, टेक माने लेना, इट माने यह, प्लीज टेक इट, कृपया यह लो। कबीर फिर बोलते हैं, thank you Mithi. Thank you माने धन्यवाद। मीठी जो है उस छात्रा का नाम है। कहते हैं थैंक यू मीठी, धन्यवाद मीठी। फिर मीठी बोलती हैं वेलकम कबीर। जब कोई आपको थैंक यू बोलता है तो आप क्या बोलेंगे? वेलकम, वेलकम कबीर, आपका स्वागत है कबीर। अब एकता आ गई। एकता क्या कर रहे हैं? एक्सक्यूज मी, कृपया मुझे क्षमा करें। इज दिस योर बॉक्स? अब देखिए इज पहले आ गया, सहायक क्रिया है, इज पहले आ गया, दिस माने यह, योर माने तुम्हारा, बॉक्स माने ज्योमेट्री बॉक्स होगा। Mithi, is this your box Mithi? Mithi, अब इज पहले आ गया तो क्या हो जाएगा? क्या यह तुम्हारा बॉक्स है? मीठी, क्या यह तुम्हारा बॉक्स है? Mithi, yes it is mine. Yes माने हाँ, इट माने यह, इज माने है, माइन माने मेरा, हाँ यह मेरा है, मीठी कह रही हैं। Ekta, would you please show me your story book? अब एकता कह रही हैं किससे? मीठी से। वुड यू प्लीज, गागी गे, मैंने बताया पहले, यू माने तुम, प्लीज माने कृपया, शो माने दिखाओगी, मी माने मुझे, योर माने तुम्हारा, स्टोरी बुक माने कहानी की किताब। कृपया तुम मुझे अपना कहानी का किताब दिखाओगी, एकता ने कहा। मीठी बोली पार्डन। पार्डन क्यों बोली? क्योंकि उनको ये सुनाई नहीं दिया। जब कोई आपसे कुछ बोले और सुनाई न दे तो आप कह सकते हैं पार्डन। तो मीठी ने कहा पार्डन, मतलब वो पूरी बात समझ नहीं पाई। फिर एकता उस बात को दोहराती हैं, would you please show me your story book. Would you please, you माने तुम, प्लीज माने कृपया, शो माने दिखाओगी, मी माने मुझे, योर माने तुम्हारा, स्टोरी बुक माने कहानी की किताब। कृपया तुम अपना कहानी का किताब मुझे दिखाओगी। मीठी बोलती हैं यस ऑफ कोर्स, हाँ क्यों नहीं, ऑफ कोर्स हाँ वास्तव में बेशक या क्यों नहीं। Where is my picture book Ekta? Where माने कहाँ, मीठी पूछ रही है, वेयर माने कहाँ, इज माने है, माई माने मेरा, पिक्चर बुक माने चित्रों की किताब। एकता, एकता से पूछती है एकता मेरे चित्रों वाली किताब कहाँ है, पिक्चर बुक कहाँ है।
एकता बोलती है I am sorry I am sorry मैं दुखी हूँ। सॉरी माने दुखी होना, मैं दुखी हूँ या मुझे क्षमा करो। I left it at home I माने मैं, लेफ्ट माने छोड़ दी, इट माने यह, एट माने पर, होम माने घर पर, यह मैं घर पर छोड़ दी। I will bring it tomorrow I माने मैं, will bring माने ले आऊंगी, इट माने यह, टुमारो माने कल, आने वाला कल, मैं यह कल ले आऊंगी। रवि आ गए। अब रवि एक नया करेक्टर आ गए। Yesterday I made a mistake. Yesterday माने कल, आई माने मैं, मेड माने किया, ए माने एक, मिस्टेक माने गलती। यस्टरडे कल मैंने एक गलती किया। I uprooted a new sapling. I माने मैं, अपरूटेड माने उखाड़ देना, अपरूटेड माने उखाड़ देना, रूट से, जड़ से उखाड़ देना। ए माने एक, न्यू माने नया, सैपलिंग माने पौधा। मैंने एक नए पौधे को उखाड़ दिया। What would the teacher say. What माने क्या, वुड सहायक क्रिया है गागी गे वाला, the teacher माने अध्यापक, अध्यापक, से माने कहेंगे। टीचर हमें क्या कहेंगे? मीठी, अब मीठी क्या कह रही हैं, उनका उत्तर दे रही हैं रवि का। Our teacher is very kind. Our माने हमारे, टीचर माने अध्यापक, इज माने हैं, वेरी माने बहुत, काइंड माने दयालु। हमारे टीचर बहुत ही दयालु हैं। If you say sorry to him he would forgive you. If माने यदि, इफ माने यदि, यू माने तुम, से माने कहोगे, सॉरी माने क्षमा करने के लिए, टू हिम माने उनसे, ही माने वह, वुड गागी गे, फॉरगिव माने क्षमा करेंगे, यू माने तुम्हें। यदि तुम उन्हें सॉरी कहोगे, उनसे क्षमा मांगोगे, वह तुम्हें क्षमा कर देंगे। अब रवि कहते हैं thank you Mithi for giving me such a good advice. Thank you, thank you मतलब धन्यवाद, Magic words है। मीठी, मीठी धन्यवाद, फॉर माने लिए, गिविंग माने देने के लिए, मी माने मुझे, सच माने ऐसा, ए माने एक, गुड माने अच्छा, एडवाइस माने सलाह। मीठी तुम्हें ऐसा अच्छा सलाह देने के लिए धन्यवाद। ठीक है, तो ये जो है इसकी कहानी थी। पाठ में देखा आप लोगों ने कि ये जो नीले कलर से लिखे हुए हैं, thank you, please, please, thank you, welcome, excuse me, please, pardon, please, ये जो Magic words हैं इनका कितनी अच्छी तरह से इसमें प्रयोग किया गया है। इन सॉरी, सॉरी, thank you, इसका प्रयोग आप लोग भी अपने जीवन में कर सकते हैं और इसका लाभ प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ कुछ कठिन शब्दों के मीनिंग दिए गए हैं, इनको भी जान लेते हैं। वर्ड प्रोनाउंसिएशन मीन्स उच्चारण मीनिंग माने अर्थ। असेंबली, असेंबली माने प्रार्थना सभा। पार्डन, पार्डन माने बात को दोबारा कहने का अनुरोध करना। ऑफकोर्स, ऑफकोर्स में बेशक। अपरूटेड, अपरूटेड माने पौधे को जड़ से उखाड़ना। सैपलिंग, सैपलिंग माने छोटा पौधा। काइंड माने दयालु। फॉरगिव माने माफ करना। फिर अपरूट, पौधे को जड़ से उखाड़ना। ठीक है, तो इस प्रकार से यह पाठ यहीं समाप्त होता है।
आप लोग इस कहानी में आए हुए कठिन शब्दों और वाक्यों का अर्थ कॉपी पर लिखिएगा।
इस पाठ के प्रश्न उत्तर को लेकर के अगले वीडियो में हम आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।